Hi, thanks for tuning in, मैं हूँ नीलम अगर आप एक new mom है और अपनी नई body image को लेकर थोड़ी conscious है और थोड़ी वरिग भी है कि आप अपनी pre-pregnancy body weight और shape को अचीव कर पाएंगे या नहीं specifically में बात करेंगे हूँ, आपके stomach area में जो fat throughout the pregnancy accumulate होता है, उसे हम drop कर पाएंगे या नहीं, तो इसका जवाब है definitely हाँ, आप कर पाएंगे उस अभी steps को implement करके अपने lifestyle में जो भी मैं आपको इस video में बताने वाली हूँ, जो specially मैंने अपनी personal experience से सीखा है तो चलिए आज का video शुरू करते हैं, तो अपने post pregnancy stomach fat को drop करने के लिए पहला और बहुत important जो step है, वो है be patient and trust the process I can totally understand कि पहली बार delivery के बाद जब अपने आपको हम visualize करते हैं, तो बहुत जादा encouraging feel नहीं होता है और थोड़ी चिंता भी होती है कि जो फिलहाल हम देख रहे हैं mirror में, क्या यह हमेशा ऐसा ही दिखेगा या इससे कम हो जाएगा तो इसका जवाब है, हाँ definitely better हो जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको patient रहना पड़ेगा क्योंकि throughout the 9 months of pregnancy, जो आप weight आपने puton किया है, उसको drop करने के लिए भी लगभग आपको 9 to 10 months अपने आपको देने चाहिए Throughout the pregnancy, on an average, एक lady 12 to 15 kg weight puton करती है, जो सिर्फ उसके stomach में नहीं होता है, वो उसके overall body में होता है और baby का weight होता है, approximately 2.5 to 3 kg, इसके अलावा जो पूरा weight है, वो आपके अपने body का weight होता है जिसे drop करने में भी आपको उतने months लगते हैं, जितना उसे puton करने में आपको लगे थे तो इसलिए don't panic, don't feel discouraged, just be patient and consistent Second step जो आपको follow करना है वो है breast feeding, क्योंकि breast feeding अपने आप में बहुत important calorie burning process है जितनी भी feeding mothers होती है, उनको extra calories अपने खाने में consume करनी होती है और जितनी भी extra calories हम consume करते हैं, उन्हें digest करने के लिए भी आपका body calories को burn करता है which means कि fat को burn करता है On the other hand, आपकी body में milk production भी एक calorie burning process है, क्योंकि body को milk produce करने के लिए भी calories की जरुरत होती है which again means कि your body is continuously burning calories and fat because it has to produce milk for the baby's demand So throughout this process, you need to eat well, पर आपको ध्यान इस पात का रखना है कि आप जो भी खा रहे हैं, वो बहुत ही nutritious होना चाहिए उसकी nutritional value जादा होनी चाहिए जबकि उसकी calorie value कम होनी चाहिए यानि कि आपको clean home cooked healthy food ही खाना है तो आपके अपने weight reduction के लिए, आपके stomach fat reduction के लिए और आपके baby की health के लिए भी बहुत important है तीसरा step जो आपको implement करना है वो है, give up on all junk food कुछ examples से है added sugar वाले food products, packaged food और deep fried food reason one कि इन सभी food items में कोई भी nutrition नहीं होता है इससे ना ही आपके weight reduction में कोई मदद मिलने वाली है और ना ही आपके baby की health के लिए बहुत अच्छा है जितने भी इन food items में extra calories होंगी, वो again आपके mid section में store हो जाएंगी लेकिन हमारा aim है mid section से, यानि कि stomach से fat drop करना ये आपके stomach fat loss के goal के बिल्कुल against में work करेगा इसलिए आपको junk food से बिल्कुल दूर रहना है next step जो आपको लेना है वो है take enough rest क्योंकि एक newborn baby की या फिर एक toddler की take care करना अपने आप में बहुत बड़ी activity है तो जितना भी वक्त आपको मिलता है rest करने के लिए उसमें please आप rest लीजिए क्योंकि क्या होता है कि पहले की तरह हम अपने सभी काम खुद से करना चाते हैं independently हम किसी की मदद नहीं लेते हैं जो कि now I realize कि थोड़ी mistake है अपने लिए don't be shy about asking for help तो सबसे important benefit ये होगा कि आपके बाड़ी को थोड़ा rest मिलेगा और आपको अपने लिए थोड़ा वक्त मिलेगा और आपके mood को stable रखने में आपकी बहुत help करेगा ये सभी stress factor चाहे वो mental stress हो या फिर physical stress हो बहुत जादा impact करते हैं आपके body weight को आपके stomach fat को drop करने में या फिर उसे store करने में तो इसलिए take help and take enough rest इसके बाद का step जो आपको लेना है वो है involved in some kind of physical exercise वो exercise कोई भी activity हो सकती है जो आपको बहुत जादा पसंद हो कुछ simple examples जो मैंने implement किये थे वो है go out on a walk with your baby अपने baby के साथ आप walk पे चले जाएए उसे प्रैम में रखिए उसे carry मत कीजे तरह की outdoor activity आपके बच्चे के लिए और आपके अपने weight reduction, belly fat reduction के लिए भी बहुत जादा beneficial है इसलिए example है high intensity interval training अब यहाँ पे hit मैंने इसलिए mention किया है because your routine is already so much occupied आपके पास work कम है तो आप अपने आपको short और effective workout में indulge करेंगे जिसे आप कम से कम time में जादा से जादा benefits ले सकें और इट बात आपको यहाँ पे ध्यान इपने की है आपको full body workout से start करना है जैसा कि मैंने video के साड़ी में mention किया था कि spot reduction नहीं होता है क्योंकि आपने overall weight put on किया है तो वो drop भी overall होता है full body workout से शुरू करने के बाद आपको अपने core को भी strengthen करना है आपको अपने abs के भी exercises करने है लेकिन उससे पहले मैं आपको एक important suggestion देना चाहूँगी कि consult with your gynecologist first कि आप abs related exercises शुरू कर सकते हैं या नहीं कि as a friend एक और bonus tip मैं आपको देना चाहती हूँ कि keep your skin well moisturized in order to prevent those stretch marks जो भी आपको अपके weight loss journey में आएंगे लेकिन अपनी skin को well hydrated और well moisturized रखके उन सभी stretch marks को काफी हद तक prevent कर सकते हैं so the best moisturizers are always oils specifically essential oils और internally अपने skin को hydrated रखने के लिए आप जानते हैं कि आपको plenty of water consume करना है throughout the day इससे ना सिर्फ आपकी skin hydrated रहेगी बही आपका body अपने अंदर के toxins को भी flush out करेगा जिसे eventually आपको अपना stomach fat drop करने में बहुत मदब मिलेगी तो ये थे वो सभी useful steps जो मैंने अपनी motherhood journey और अपनी post pregnancy weight loss journey में implement किये और मुझे बहुत अच्छे results मिले हैं और जो आपके सामने भी है I wish you all the best for your weight loss journey and specially your stomach fat loss journey I am sure कि अगर आप इन सभी steps को अपनी lifestyle में implement करेंगे तो आपको बिल्कुल भी disappoint नहीं होना पड़ेगा So if you found this video useful give it a like If you have any questions comments below and also subscribe to my channel if you haven't already and also press the bell icon so that you will never miss the video with me again Thanks for watching Bye